हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले आने वाला जो ट्रेडिंग हफ्ता है उसमें कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें जिससे रिलेटेड हम लोग को बाजार में ज़बरदस्त हलचलें देखने को मिल सकती है। तो उसी से रिलेटेड हम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के ऊपर नजरें यहाँ पे रखनी है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कुछ इवेंट्स रहते हैं जो कि बाजार को ऊपर लेके जाते हैं, कुछ इवेंट बाजार को नीचे लेके जाते हैं। सो डेफिनेटली ये इवेंट्स के ऊपर आप लोगों की ज़रूर फोकस रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट इससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लेना। सो दोस्तों, नंबर वन अगर कोई चीज़ है तो हम कह सकते हैं यहाँ पे अर्निंग्स। यस, अर्निंग्स मतलब यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट आने वाले दोस्तों। एंड कौन से क्वार्टर की मैं बात कर रहा हूँ, क्वार्टर टू की। लगभग दोस्तों 171, यस दोस्तों 171 कंपनीज अपने क्वार्टरली सेकंड क्वार्टर के रिजल्ट ये आने वाले पाँच दिन में या फिर आप कह सकते हैं छः दिन में, क्योंकि सैटरडे भी एक हफ्ते में काउंट किया जाता है। सो उसमें 171 कंपनीज अपने रिजल्ट पेश करने वाली है। अभी हम लोग देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज के रिजल्ट, हर एक कंपनी को कवर करना यहाँ पे पॉसिबल नहीं होता है। सो देखा जाए तो बहुत बड़े-बड़े दिग्गज कंपनी के रिजल्ट है, जैसे कि हिंदुस्तान यूनिलीवर है, एशियन पेंट है, बजाज ऑटो है, एसीसी है, नेस्ले इंडिया है, ब्रिटानिया इंडस्ट्री है, येस बैंक, टेक महिंद्रा है, CSB bank, HDFC life, L and T technology, मतलब कौन सी कंपनी नहीं है, हर एक कंपनी 171, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना बिजी ये वीक, सबसे ज़्यादा ये हफ्ता रिजल्ट के चलते बहुत बिजी रहने वाला है। हम लोगों को भी बहुत ज़्यादा काम रहेगा हर एक रिजल्ट को डिटेल में देखना, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि अच्छे कंपनीज को फंडामेंटली अगर आपको चेक करना है तो उनके रिजल्ट एक बहुत ही बड़ा पैरामीटर होता है। सो नंबर वन के ऊपर हम लोग यही कह सकते हैं 171 कंपनीज के रिजल्ट यहाँ पे आने वाले हैं। तो ये सबसे पहले इस हफ्ते का सबसे हॉट टॉपिक ज़रूर यहाँ पे रहने वाला है। दोस्तों पॉइंट नंबर टू डेफिनेटली हम लोग इसी को कवर करेंगे, कोरोना वायरस के रिस्क। रिस्क अभी भी हम लोग वर्ड यूज़ कर रहे हैं क्योंकि आप सभी लोगों को पता है इंडिया के लिए एक अच्छी न्यूज़ ज़रूर है, बट सेकेंड वेव से रिलेटेड हम लोगों ने बाकी कंट्रीज से कुछ सीखना चाहिए। जैसे कि मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, यह है इंडिया का ग्राफ, जो कि आप लोग कह सकते हैं कि बहुत ही शानदार तरीके से अभी हम लोगों को नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा हाईएस्ट पीक था, लगभग एक लाख पेशेंट तो क्रॉस नहीं किए थे। अगर हो जाता तो मीडिया को और ज़बरदस्त कोई मसाला मिल जाता, बट एनीवेज हम लोग देख सकते हैं उसके बाद हम लोग को लगातार यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। एंड आप सभी लोगों को ये बात तो पता है हमारा रिकवरी रेट तो शानदार है, बट अभी एक चीज़ अच्छा हो गई है कि अगर सत्तर हज़ार पेशेंट मिलते तो नब्बे हज़ार रिकवर्ड हो जाते, मतलब बीस हज़ार का गैप अभी यहाँ पे शुरू हो चुका है। सो एक्टिव केसेस भी अगर हम लोग देखे जाए तो इंडिया में अभी बहुत ही कम यहाँ पे हो रहे हैं। बट इसके चलते भी मैंने आप लोगों को रिक्वेस्ट की थी, जो इस चैनल के माध्यम से मुझे फॉलो करते हैं, सपोर्ट करते हैं, हम हमारी एक फैमिली है। जैसे मैंने आपको कहा था कि लापरवाह नहीं होना है दोस्तों, अगर लापरवाह हो जाएंगे तो इसी का खामियाजा हम ही लोगों को भुगतना पड़ सकता है, एंड वो भी सेकेंड वेव के तरफ। मतलब मैं आप लोगों को कुछ यहाँ पे पैरामीटर्स दिखाना चाहूँगा, जो अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे तो आप लोगों को अंदाज़ा आ जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा स्पेन, यस मैं इससे पहले भी ये चीज़ें दिखा चुका हूँ। स्पेन में देख लेना दोस्तों, यहाँ पे दस हज़ार के नीचे इनका टॉप पीक था सेकेंड अप्रैल, जब हमारे इधर शुरू भी नहीं हुआ था एंड सब कुछ जुलाई में नॉर्मल होने के बाद आज आप देख सकते हो स्पेन ने कल के दिन सबसे हाईएस्ट पेशेंट्स का नंबर यहाँ पे दर्ज किया है। सो मेक श्योर कि हम लोग इस कैटेगरी में ना आए, इसके लिए हर किसी ने अपना अपना तरफ से कंट्रीब्यूशन ज़रूर देना है। अभी भी कहना चाहूँगा कि हल्के में बिल्कुल नहीं लेना है, वरना जो खामियाजा भुगतना पड़ेगा वो किसी को नहीं, आपको और मुझे ही यहाँ पे भुगतना पड़ सकता है। उसी के साथ साथ दोस्तों ये ब्रिटेन यूनाइटेड किंगडम का यूके का चार्ट आप देख सकते हो, क्या गजब की यहाँ पे हम लोगों को सडनली यहाँ पे जंप देखने को मिल रहा है। बिल्कुल नॉर्मल था, ये देखना इंपॉर्टेंट क्यों है Stock Market के हिसाब से, क्यों? क्योंकि आप सभी लोगों को पता है यूरोपियन बाजार बीच में ज़बरदस्त नीचे खुले थे, क्योंकि अगर हम लोग देखें तो फ्रांस में तो फुल टाइम वहाँ पे इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी हेल्थ से रिलेटेड। उसी के साथ साथ बहुत सारी जगह पे हम लोग को नाइट कर्फ्यूज लगते हुए देखने को मिले एंड कुछ कंट्रीज ऐसी थी यूरोप्स की, वहाँ पे वापस लॉकडाउन लगा दिया गया। वापस लॉकडाउन मतलब कंट्री वाइड के मतलब इंपॉर्टेंट सिचुएशन। हमारे देश में कैसे इक्कीस दिन का लगा था, पूरा मार्केट की बैंड बजी थी, वैसे ही हम लोगों को वापस ये लॉकडाउन ऐसा अगर नहीं देखना है तो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि हम लोगों ने सावधानी यहाँ पे बरतनी चाहिए। सो इसलिए कोरोना वायरस खत्म नहीं हुआ है, कुछ लोग ऐसे सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इसलिए कहना चाहूँगा कि संभल के रहना, क्योंकि ये भी news कभी भी आ जाए तो डेफिनेटली मार्केट को झटका लग सकता है। कौन सी news? अभी देखिए हमारे इंडिया में नीचे नीचे केसेस मिल रहे हैं, सडनली अगर ऐसा हो गया कि एक लाख केस मिल गए, अगर सडनली ऐसा news आता है तो, क्योंकि news हमारे हाथ में नहीं होता है, सो इस news के ऊपर आप लोगों ने नजरें रखनी है तो डेफिनेटली मार्केट में हम लोग को ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल सकती है। हालांकि ये सारी चीज़ें ट्रेडर्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि वो शॉर्ट टर्म बेसिस के लिए पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। लॉन्ग टर्म वाले ने फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग SHARES को पिक करना है एंड चैन की नींद यहाँ पे सोनी है। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे obviously F I S D I S की एक्टिविटीज़ की हम लोग बात करेंगे। फॉरेन इन्वेस्टर बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट डेटा होता है। सबसे खास बात जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, इस मंथ की अगर मैं बात करूँ तो कुल मिला के 6000 से भी ज़्यादा ऑब्वियसली रुपीज़ इन करोड़ है फॉरेन इन्वेस्टर ने यहाँ पे इंडियन मार्केट में निवेश किया है। देखा जाए तो कुछ एंट्री एग्जिट्स होते रहते हैं, मतलब 16 और 15 तारीख की बात करें तो नेट सेलिंग ही हम लोगों को देखने को मिली लगभग साढ़े चार सौ एंड छः सौ करोड़ के आसपास। बट टोटल अगर हम लोग बात करें अभी तक अक्टूबर मंथ में यहाँ पे हम लोगों को एफ I S से बाइंग ही होते हुए देखने को मिली है। एंड अगर डी I S के डेटा की बात करें तो लगभग उन्होंने सात हज़ार के आसपास यहाँ पे हम लोगों को जो माल है वहाँ पे सेल होते हुए देखने को मिल रहा है। सो वापस कहना चाहूँगा एफ I S का डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है क्योंकि वो एक्टिव इन्वेस्टर माने जाते हैं एंड डी I S ऐसे रहते हैं कि जो फटाफट एंट्री एग्जिट वाले भी बहुत सारे होते हैं। डी I S में भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि आप देखोगे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, राइट, म्यूचुअल फंड आता है, इंश्योरेंस कंपनीज को भी, मतलब उन्हीं में सभी लोगों को कैटेगराइज यहाँ पे किया जाता है। तो इसीलिए एफ I S का डेटा ज़्यादा मायने रखता है क्योंकि वो जो इन्वेस्ट करेंगे तो ऐसा प्रतीत होता है कि वो लॉन्ग टर्म के लिए शायद से इन्वेस्ट ज़रूर करेंगे।
दोस्तों उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे आईपीओ से रिलेटेड। यस दोस्तों, रोजरी बायोटेक ने यहाँ पे आईपीओ का शुरुआत जरूर किया था। उसके बाद हम लोग कह सकते हैं हैप्पीएस्ट माइंड आईपीओ की भी लिस्टिंग ज़बरदस्त हुई थी। उसी के साथ साथ रूट मोबाइल ने भी हम लोगों को अच्छा प्रॉफिट जरूर दिया था। कैमकॉन ने भी अच्छी लिस्टिंग दी थी। यूजुअली सभी कंपनीज ने अच्छा ही परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया हुआ है। सो दोस्तों और एक आईपीओ यहाँ पे बाजार में एंट्री लेने जा रहा है जिसका नाम है Equitas small finance bank and ये आईपीओ ओपन होने जा रहा है 20 अक्टूबर को। यस दोस्तों, प्राइस बैंड आप देख सकते हो बहुत ही छोटा है, मतलब रिटेल इन्वेस्टर तो यहाँ पे भर भर के जा सकते, जंप कर सकते। प्राइस के हिसाब से मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये news है क्योंकि आईपीओ आप सभी लोगों को पता है, आईपीओ लाना लाए जाना मतलब ये जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक वाले ये बिलीव करते कि मार्केट हरे निशान में ही रह सकता है। देखिए अगर मेरी कंपनी है SMKC, मुझे SMKC का आईपीओ लाना है, एग्जाम्पल बता रहा हूँ, तो ऑब्वियसली मैं ऐसे बाजार में कभी नहीं आईपीओ लाऊंगा या फिर कोई भी ऐसे बाजार में आईपीओ नहीं लाता जहाँ पे मार्केट टूट रहा है। वो हमेशा ऐसे ही मार्केट में आईपीओ लाते जहाँ पे बाजार कंसिस्टेंटली भाग रहा है, तो वो रैली रहती है, उसमें अच्छा रिस्पॉन्स भी मिल जाए। अच्छा आईपीओ लाओगे ग्रे मार्केट में, बाद में कुछ अगर हो गया, प्रीमियम नीचे गया, तो पूरी इनकी बैंड भी यहाँ पे बच सकती है। तो एक इंडिकेशंस होता है कि कंपनी भी अच्छी होनी चाहिए, बट अगर हम लोग ओवरऑल अगर हम लोग बात करें सो डेफिनेटली जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसका आईपीओ ओपन होगा, जो कि लगभग यहाँ पे जो प्लान बना रही है 500 करोड़ जुटाने का कोशिश यहाँ पे कर रही है। तो ये भी आईपीओ हम लोग को इसी हफ्ते 20 तारीख को ओपन होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें कॉर्पोरेट एक्शंस, कॉर्पोरेट एक्शंस में बहुत कुछ चीज़ें तो आप लोगों को बताना चाहूँगा। बहुत सारे कंपनी अपने डिविडेंड्स यहाँ पे देने वाली है। अगर कोई पॉपुलर कंपनी तो एचसीएल टेक्नोलॉजी, आप सभी लोगों को पता है ये कंपनी यहाँ पे डिविडेंड देगी, मतलब उसका जो एक्स डेट यहाँ पे रहने वाला है वो हम लोग को 22 अक्टूबर देखने को मिलेगा। मतलब 21 अक्टूबर को तक अगर जो भी शेयर्स खरीदता है उनको चार रुपया पर शेयर का डिविडेंड एचसीएल टेक की यहाँ से मिल जाएगा। उसी के साथ साथ बहुत सारे कंपनीज की एनुअल जनरल मीटिंग भी है एंड एजीएम में बहुत कुछ बड़े बड़े फैसले यहाँ पे लेते हुए हम लोगों को शायद से देखने को मिल सकता है। सो कॉर्पोरेट एक्शंस के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो बहुत ही ये जो हफ्ता है हम लोगों को बिजी रहते हुए देखने को मिलने वाला है। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो डॉलर टू आईएनआर ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट डेटा रहता है, वो देख लेते हैं। एंड उसके हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे देखा जाए तो अभी भी हमारा जो इंडियन रुपी है वो 73 के ऊपर ही हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो 75 के नीचे रहना ये अच्छी बात है। देखा जाए तो 73 भी बहुत बड़ा है, एक ज़माने में 40-50 के भी आसपास था। इनफैक्ट अगर पुराने ज़माने में जाओगे तो हम लोगों का इंडियन रुपी भी हम लोग को स्ट्रॉन्ग देखने को मिला था। बट एनीवेज फिलहाल तो ये 73 के नीचे जाएगा तब हमारे इंडिया के लिए एक अच्छी बात हम लोग ज़रूर यहाँ पे बोल सकते हैं। बट यूजुअली देखा गया तो डॉलर हमेशा हम लोगों को स्ट्रॉन्ग ही नज़र देखने को मिलता रहता है। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो डेफिनेटली हम लोग कमोडिटी मार्केट के ऊपर भी थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं, जैसे कि ऑयल के प्राइजेस। ऑयल कौन सा, तो W T I crude and Brent crude, इसी दो की हम लोग बात करेंगे। डब्ल्यू टी I ये अमेरिकन बाजार के लिए इंपॉर्टेंट है, ब्रेंट क्रूड हम इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, ये वाला हम लोग इंपोर्ट करते हैं। सो फिलहाल अभी भी ये दोनों हम लोग को डॉलर फोर्टी प्रति बैरल के यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अगर फोर्टी के नीचे जब भी जाता है मार्केट में हम लोग को बेचैनी से देखने को मिलती है, वॉलेटिलिटी बढ़ते हुए देखने को मिलती है। ये सब सपोर्ट एंड रेसिस्टेंट लेवल की जो ट्रेडर्स के लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसके हिसाब से ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ। उसी के साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कमोडिटी जिसका नाम है गोल्ड, बहुत ही शानदार तेज़ी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है। एंड अगर गोल्ड की बात करें तो 52,650 पे फिलहाल ये चल रहा है एंड 50 के नीचे जाने के चांसेस रेयरली यहाँ पे नजर आते हैं। बहुत ही होने के लिए कुछ भी हो सकता है बट बहुत ही रेयर, बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल इसने यहाँ पे 50 का पकड़ के रखा हुआ है। सो दोस्तों ये सारा डेटा कवर करने के बाद हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं ऑप्शन चेन के ऊपर। बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट करते हैं सर ऑप्शन चेन भी कवर कर दीजिए ना, इसमें उतना क्या है पता है, सपोर्ट रेसिस्टेंट लेवल पता चलेगा एंड वो भी हाईएस्ट ओ से ही पता चलता है, बट स्टिल चलो फॉर्मेलिटीज़ कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे है लगभग eleven seven six two point four five, okay eleven six sixty two. तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, मैं एग्जैक्टली आपको यहाँ पे सेटअप करना चाहूँगा तो आप लोगों को दिखने के लिए कोई तकलीफ नहीं होगी। फिलहाल हम लोग यहाँ पे बिल्कुल मिडल में एंड अगर देखा जाए तो सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है दोस्तों, आप देख सकते हैं ओ आई जहाँ पे स्ट्रॉन्ग बिल्टअप होता है। सो लगभग हम लोगों को बाईस lakh seventy two two seventy five O I वहाँ पे देखने को मिल रहा है, जहाँ पे ग्यारह हज़ार का लेवल है, मतलब ग्यारह हज़ार का लेवल सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट लेवल का यहाँ पे काम करेगा। बट अगर हम लोग कंपेयर करें ग्यारह हज़ार एंड ग्यारह हज़ार सात सौ पचास अभी या फिर सात सौ साठ जितना भी चल रहा है, बहुत ज़्यादा लंबा है, इतना इजीली निफ्टी इतना नहीं गिरता रेयरली कभी तो इतना नहीं गिरेगा। तो अगर हम लोग क्लोजली अगर कोई सपोर्ट लेवल की बात करें तो इलेवन सेवन हंड्रेड आप देख सकते हो यहाँ पे ही सबसे ज़्यादा हम लोगों को यहाँ पे ओ आई बिल्टअप होते हुए देखने को मिल रहा है एंड चेंज इन ओ आई भी हम लोगों को बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो इलेवन सेवन हंड्रेड अगर ब्रेक होता है तो उसके बाद इलेवन सिक्स फिफ्टी पे हम लोगों को ज़्यादा यहाँ पे कॉन्फिडेंस देखने को नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल इलेवन सिक्स हंड्रेड यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि आप लोग ईजिली यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। सर हम लोगों को ऑप्शन चेंज समझ में नहीं आता तो दोस्तों यहाँ पे ऊपर आई बटन पे मैंने सारी चीज़ें सिखा के रखी, किधर ऊपर आई बटन पे आप लोगों को ये वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जाके देख लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बहुत ही सिंपल रहता है, एक अंदाज़ा रहता है, ये कोई गारंटी वाली चीज़ नहीं। अगर गारंटी वाली चीज़ होती तो सभी लोग पैसे कमाते, तो एक अंदाज़ा रहता है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने तीन सपोर्ट लेवल देख लिया, अभी हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे रेसिस्टेंट लेवल कहाँ पे। सो ऑब्वियसली बारह हज़ार का लेवल रेसिस्टेंट लेवल का काम ही करेगा, देखने की ज़रूरत भी नहीं है, सबसे ज़्यादा ओ आई वहीं पे है। अगर देखा जाए तो अठारह लाख के करीब इलेवन एट हंड्रेड भी स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंट लेवल है। जैसे ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है, फॉर एग्जांपल इलेवन एट हंड्रेड, सो एट फिफ्टी ब्रेक होने के लिए शायद से ज़्यादा समय नहीं लगेगा एंड नेक्स्ट लेवल इलेवन नाइन हंड्रेड यहाँ पे एक्टिवेट हो सकता है। सो ये लेवल्स, टारगेट, सपोर्ट, ये चीज़ें हमेशा हम लोगों को जितना भी देखिए, अगर निफ्टी दस हज़ार पे आता है तो उसी के इर्द गिर्द आप लोगों को Resistant and support level देखने को मिल जाएंगे। सो इसका अगर मैं बात करूं तो कोई बड़ी न्यूज़ आ जाती है तो ये सारे रेसिस्टेंट सपोर्ट लेवल सारे फेल हो जाते हैं। ये इससे पहले भी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है। हाँ, अगर ट्रेडर अगर आप एक ट्रेडिंग करते हो या फिर आप एफ एन ओ में बहुत ही ज़्यादा प्ले करते हो तो आपके लिए सारी चीज़ें बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पोजीशन बनाने के लिए आप लोगों को एक अंदाज़ा यहाँ पे मिल जाएगा। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट news थे वो यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।